नमस्कार दोस्तों, मैm BJP आपका स्वागत है हमारे चैनल में आज नम को बताओंगा कि बिझली कितनी गती से तेजी करती है जी हाँ फ्रेंड्स घुबिझली आपके घरों में आती है जिसे आपका पंका चलता है बलफ जलता है कूलर चलता है उसकी स्पीड कितनी है आपके घर के बगल में तो कारखाना नहीं होगा बिजली बनाने का वो तो बहुत दूर होगा 100 किलिमेटर या 200 किलिमेटर तो इतना जल्दी जैसे ही उहां लाइट दे जाता है वैसे ही आपके घर में लाइट कैसे जल जाता है तो फ्रेंड्स चलिए जानते हैं कि बिजली की गती कितनी होती है तो फ्रेंड्स 700 के अनुसंधान के बाद यानि सेंटिसो ने रिसर्ज किया उसके बाद एक आखारा निकलके आया कि 30,000 km पर सेकंड यानि एक सेकंड में 30,000 km तक बिजली यानि electricity ट्रेवल कर सकती है यानि 28 से 30,000 km के बीच electricity ट्रेवल कर सकती है यह आकड़ा निकल के आया सेंटी सो ने इसे निकाला है चलिए example लेते हैं इसे साबित करते हैं कि यह सही है या नहीं है तो अगर आप एक बल्फ लगा देते हैं चांद के उपर, मून के उपर और पिर्थिवी से चांद तक एक वायर लेते हैं तार और जैसे ही आप पिर्थिवी पर switch on कीजिएगा तो चंद्रमा पर light जलने में 10 सेकंड का वक्त लगेगा यानि पिर्थिवी पर आप जैसे ही switch on कीजिएगा तो आपको 10 सेकंड बेट करना होगा चंद्रमा पर बल्फ जलने के लिए क्योंकि चंद्रमा का पिर्थिवी से 30,000,000 km दूरी है ठीक है लेकिन बिजली की गती 30,000 km पर सेकंड है तो अगर आप चंद्रमा और पिर्थिवी चंद्रमा पर एक बल्फ लगाते हैं जो जिसे का connection पिर्थिवी से करते हैं और अगर आप स्विच दवाते हैं तो 10 सेकंड का आपको बक्त लगेगे तो फ्रेंट्स 30,000 km बहुत जादा होता है यही कारण है कि आपका पावर प्लाइंट दूर होने के बावजूद भी आपके घर में लाइट तुरंट आ जाता है नर्मली हम लोग बाइक चलाते हैं गाली चलाते हैं तो उसका क्या है 30 km होता है पर आवर यानी घंटा में 30 km 40 km पर आवर 200 km पर आवर 600 km पर आवर बस इस जादा नहीं लेकिन यहां है 30,000 km पर सेकंड यहां सेकंड है आवर नहीं बहुत जादा पेज है तो फ्रेंड्स आप सम्मझ गया होंगे कि बिजली की गति क्या होती है इस वीडियो में इतना है देखने को धन्यवाद अगर यह वीडियो को पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड के साथ सेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं धन्यवाद